नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Roshan Sah Studypoint पे। और आज की इस वीडियो में हम समझने वाले हैं ट्वेल्थ class Pol Science का जो हमारा सेकंड बुक है, जिसका जिसका चैप्टर है चैप्टर नंबर फोर और चैप्टर का नाम है भारत के videshi sambandh। इस चैप्टर को हम समझने वाले हैं, ये One Shot Revision वीडियो होगा, है ना। एक ही वीडियो में हम पूरे चैप्टर को समझ लेंगे, थोड़ा तेजी में हम चलेंगे, है ना। कोशिश करूंगा कि कम समय में आपको पूरे चैप्टर को अच्छे से समझा सकूं। और इसके ऊपर आप सभी को पता है कि एनिमेटेड वीडियो भी अपलोडेड है, तो आप सभी एनिमेटेड वीडियो को भी जरूर देखें, है ना। चलिए अब हम चलते हैं अपने पीडीएफ में और एक एक करके हम सभी टॉपिक्स को समझना शुरू करते हैं। सो प्यारे बच्चों, हम लोग आ चुके हैं अपनी पीडीएफ में और चैप्टर का नाम जैसे कि आप सभी को पहले बता चुका हूँ, भारत के videshi sambandh की हम बात करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले वैसे स्टार्ट हम करते हैं गुट निरपेक्षता की नीति के साथ हम शुरू करते हैं कि गुट निरपेक्षता की नीति है क्या और भारत जो है अपनी विदेश नीति को जब तैयार करता है तो इस नीति को जरूर फॉलो करता है। देखिए, नेताजी सुभाष चंद्र बोस आप सभी को मालूम है, दूसरे विश्व युद्ध के दौरान उन्होंने इंडियन नेशनल आर्मी की स्थापना उन्होंने की थी, है ना। जब जब भारत आज़ाद हुआ तो आज़ादी के दौरान ही आप सभी को पता है कि उस समय शीत युद्ध का दौर भी शुरू हो चुका था। शीत युद्ध आप सभी को पता है कि अमेरिका और सोवियत संघ के बीच में हमेशा युद्ध, संघर्ष और तनाव की स्थिति बनी हुई थी और पूरी दुनिया जो था वो दो खेमों में बढ़ चुका था, एक तरफ सोवियत संघ तो दूसरी तरफ अमेरिका, है ना। एक खेमा संयुक्त राष्ट्र संघ का था, संयुक्त राज्य अमेरिका का था, दूसरा सोवियत संघ का था। ये बात मैं आपको पहले बता चुका हूँ। दोनों खेमों के बीच आर्थिक, राजनीतिक और सैन्य टकराव जारी रहे, है ना। इस दौर में संयुक्त राष्ट्र संघ भी अस्तित्व में आया था। परमाणु हथियार बनाने शुरू कर दिए थे दोनों ही महाशक्तियों ने। चीन में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय संदर्भ की बात की जा रही है, जैसे कि ऊपर वाला आपका टॉपिक है तो उसी को समझाने की कोशिश की जा रही है, है ना। अब देखिए, भारत भारत ने गुट निरपेक्षता की नीति अपनाई थी शीत युद्ध के दौरान। आप सभी को पता है गुट निरपेक्षता की नीति अपनाई थी। इसको मैं ज़्यादा अच्छे से आपको समझा देता हूँ। तो गुट निरपेक्षता की नीति का मतलब ये था कि भारत ना तो सोवियत संघ के गुट में शामिल हुआ, ना ही अमेरिका के गुट में शामिल हुआ, वो दोनों ही गुट से समान दूरी बना के रखा, है ना। तो यही भारत की गुट निरपेक्षता की नीति थी। लेकिन नेहरू की भूमिका क्या रही, तो आप सभी को पता है कि नेहरू हमारे जो जवाहरलाल नेहरू जी थे वो भारत के पहले प्रधानमंत्री थे और हमारे देश के विदेश मंत्री भी थे और प्रधानमंत्री और विदेश मंत्री के तौर पे उन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। प्रधानमंत्री और विदेश मंत्री के तौर पे रूप में उन्होंने 1946 से लेकर 1964 तक भारत की विदेश नीति की रचना में उनका योगदान सबसे अधिक रहा। नेहरू की विदेश नीति के तीन बड़े उद्देश्य थे, जैसे कि ये पूछा जाता है, ये आ सकता है आपके टू मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। नेहरू की विदेश नीति की प्रमुख विशेषता बताइए, उद्देश्य बताइए। तो कठिन संघर्ष से प्राप्त संप्रभुता को बचाए रखना, जो हमने बहुत ही मेहनत से जो अपनी संप्रभुता हासिल की है उसको बचाए रखना है। क्षेत्रीय अखंडता को बनाए रखना है, यानी कि हमारे देश के टुकड़े ना हो, है ना, एकजुट होकर पूरा भारत रहे। तेज रफ्तार से आर्थिक विकास करना, ये नेहरू की विदेश नीति के तीन प्रमुख उद्देश्य थे, है ना। नेहरू उन दिनों गुट निरपेक्षता की नीतियों को अपना अपनाकर अपनाना चाहते थे, आप सभी को पता है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर चाहते थे कि भारत अमेरिका के खेमे में शामिल हो जाए, ऐसा हमारे अंबेडकर जी का कहना था। भारतीय जनसंघ और स्वतंत्र पार्टी जैसी कुछ राजनीतिक पार्टियाँ चाहती थी कि भारत अपनी विदेश नीति नीति में अमेरिका का पक्ष ले, यानी कि अमेरिका के सपोर्ट में रहे हो। ऐसा जनसंघ पार्टी है ना, और जो स्वतंत्र पार्टी है वो चाहती थी। तो भारत ने तो भाई क्या किया, भारत ने दोनों खेमों से समान दूरी बना के रखा और हमने क्या किया, गुट निरपेक्षता की नीति को फॉलो किया, गुट निरपेक्षता की नीति को अपनाया। भारत अमेरिका और सोवियत संघ द्वारा बनाए गए सैन्य गठबंधन से समान दूरी बना के रखा, है ना। यही भारत की गुट निरपेक्षता की नीति का प्रमुख आदर्श था, ठीक है। देखिए 1956 में क्या होता है, जब ब्रिटेन ने स्वेज स्वेज नहर के मामले को लेकर मिस्र पर हमला किया तो भारत ने इस चीज़ का व्यापक रूप से विरोध किया। लेकिन दूसरी तरफ आप देखेंगे कि सोवियत संघ जब हंगरी पर आक्रमण करता है तो उस समय भारत मतलब कुछ नहीं कहता है। तो ये कहीं ना कहीं इस बात को दर्शाता है कि भारत ज़्यादातर सोवियत संघ के प्रति जो भारत का झुकाव था वो ज़्यादा था। भारत में अंतर्राष्ट्रीय मामलों पर स्वतंत्र रवैया रखता था। भारत ने क्या किया, उस समय अंतर्राष्ट्रीय मामलों पर स्वतंत्र रवैया अपना अपना के रखा, ठीक है। पाकिस्तान अमेरिकी नेतृत्व वाले सैन्य गठ, गठबंधन में शामिल हो गया था, इसलिए 1950 के दशक में भारत अमेरिकी संबंध अच्छे नहीं थे। 1950 के दशक के आसपास की आप बात करेंगे तो भारत के संबंध जो है अमेरिका के साथ तो ज़्यादा अच्छे नहीं थे, लेकिन सोवियत संघ के साथ थोड़ा संबंध दोस्ताना पूर्वक था हमारा, अच्छा था, ये बात आप सभी को मालूम है। अब अगला टॉपिक आता है एफ्रो एशिया एकता। नेहरू के दौर में भारत एशिया और अफ्रीका के नौ स्वतंत्र देशों के साथ संपर्क बनाए थे। मतलब नेहरू जी ने क्या किया, जो जो भी नौ स्वतंत्र देश के नेता लोग हैं, लीडर्स हैं, उनके साथ अच्छे संबंध बनाए, उनसे संपर्क स्थापित किया। नेहरू की अगुवाई में भारत ने उन्नीस सौ सैंतालीस के मार्च में एशियाई संबंध सम्मेलन का आयोजन भारत में किया था, ठीक है। भारत ने इंडोनेशिया की आज़ादी के लिए भी बहुत ज़्यादा प्रयास किया। भारत चाहता था कि इंडोनेशिया डच औपनिवेशिक शासन से मुक्त हो जाए, इसलिए भारत ने उन्नीस सौ उनचास में इंडोनेशिया के स्वतंत्रता संग्राम के समर्थन में एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन भी किया था। भारत ने नस्लवाद का भी विरोध किया, जो नस्ल के आधार पर जो भेदभाव होता है, है ना, उसका भी विरोध किया था। दक्षिण अफ्रीका में जातिगत जो रंग, रंग के आधार पर जो भेदभाव हो रहा था उसका भी भारत ने खुल के विरोध किया था। अब इंडोनेशिया की एक शहर है बांडुंग, ठीक है। अब यहाँ पे हम बांडुंग सम्मेलन की बात कर रहे हैं तो इंडोनेशिया का एक शहर है बांडुंग, वहाँ पे क्या होता है, एफ्रो एशिया सम्मेलन 1955 में होता है, ठीक है, जहाँ पे अफ्रीका और एशिया के जो नव स्वतंत्र देश है उनका ये सम्मेलन था। इसे बांडुंग सम्मेलन आमतौर पे कहा जाता है, ठीक है। अफ्रीका और एशिया के नव स्वतंत्र देशों के साथ भारत के संपर्क और बढ़ने लगा था, है ना। और बांडुंग में ही गुटनिरपेक्ष आंदोलन की नींव डाली गई थी। बांडुंग सम्मेलन में ही गुटनिरपेक्ष आंदोलन की नींव डली थी, ये बात भी आप याद रखें। यहाँ पे चार पाँच जो लाइन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान से पढ़ लेना, ठीक है।
देखिए, गुटनिरपेक्ष आंदोलन का जो पहला सम्मेलन है वो 1961 में होता है, दिसंबर 1961 के दिसंबर में होता है। कहाँ पे? बेलग्रेड, युगोस्लाविया की राजधानी है बेलग्रेड, यहाँ पे इसका पहला सम्मेलन होता है और इसी समय गुटनिरपेक्ष आंदोलन की नींव डाली जाती है। ठीक है, अगला टॉपिक आता है चीन के साथ शांति और संघर्ष। ठीक है, तो चाइना के बारे में यहाँ पे हम समझने वाले हैं। देखिए, चीन और भारत के रिश्ते शुरू में अच्छे थे। चीन उन्नीस सौ उनचास में आज़ाद हुआ था, है ना। आज़ादी के बाद भारत चीन भारत चीन की कम्युनिस्ट सरकार को मान्यता देने वाला पहला देश था। पहला देश था भारत जिसने वहाँ की कम्युनिस्ट सरकार को मान्यता दिया था। नेहरू जी ने चीन से अच्छे संबंध बनाने की पहल की थी। उप प्रधानमंत्री एवं तत्काल गृह जो हमारे गृह मंत्री थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, उनको आशंका थी कि भाई चीन भारत पर आक्रमण कर सकता है, ऐसा उनको लगता था। लेकिन नेहरू जी तो नेहरू जी को ऐसा कभी लगा ही नहीं कि भाई चाइना जो है वो भारत पर हमला करेगा, है ना। उन्नीस सौ चौवन की हम बात करें, अप्रैल महीने की बात है, उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ चौवन में भारत के प्रधानमंत्री नेहरू जी नेहरू और चीन के जो उस समय की मतलब प्रधानमंत्री थे चाउ एन लाई, उनके बीच में पंचशील समझौता भी होता है, है ना। पांच सिद्धांतों पर आधारित पंचशील समझौता होता है और इससे रिश्ते काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो जाते हैं। हिंद चीन भाई भाई के नारे भी लगने शुरू हो जाते हैं। चीन का आक्रमण होता है, आप सभी को पता है, उन्नीस सौ बासठ में, है ना। उन्नीस सौ बासठ में क्या करता है चाइना, भारत पर हमला कर देता है और इसकी इसकी वजह से रिश्ते खराब हो जाते हैं। इसी के साथ आपको पता है कि चीन ने तिब्बत पर कब्जा भी कर लिया था, है ना, और भारत ने इसका विरोध भी किया था, तो इस वजह से भी संबंध खराब हो जाते हैं। और तिब्बत के जो धार्मिक नेता है, आप सभी को पता है, तिब्बत के जो धार्मिक नेता होते हैं जिनका नाम है दलाई लामा, वो भारत आ जाते हैं, भारत में शरण ले लेते हैं और भारत उनको शरण दे भी देता है। ये उन्नीस सौ उनसठ की बात है, है ना, 1959 की बात है, जब दलाई लामा भारत आते हैं और भारत उनको शरण दे देता है। इस वजह से भी चाइना जो है भारत से किलस जाता है और इस वजह से भारत और चाइना के जो संबंध है, रिलेशन है, वो ख़राब होने शुरू हो जाती है, है ना। चीन ने भारत सरकार पर आरोप लगाया है कि वह उनके अंदरूनी मामले में हस्तक्षेप कर रहा है। चाइना को लगने लगा कि भारत उनके अंदरूनी मामले में दखल अंदाजी कर रहा है। चीन और भारत के बीच विवाद का दूसरा कारण सीमा विवाद था, है ना। चीन ने भारतीय भूक्षेत्र के दो इलाके, जम्मू कश्मीर का जो लद्दाख वाला एरिया है और अक्साई चीन, और साथ ही साथ अरुणाचल प्रदेश के बहुत सारे हिस्सों पर अधिकार जता लिया था, है ना। अरुणाचल प्रदेश को उस समय नेफा कहा जाता था, उत्तर पूर्वी सीमांत भी इसको कहते थे, ठीक है। उन्नीस सौ सत्तावन से उनसठ के बीच चीन ने अक्साई चीन इलाके पर कब्जा कर लिया तथा इस इलाके पे एक सड़क भी बनाई थी। मतलब ये एक तरीके से कैसे कैसे इनके बीच में संबंध खराब हो रहे थे उसके पॉइंट्स यहाँ पे बताए जा रहे हैं ना। भारत और चाइना के बीच में संबंध कैसे खराब होने शुरू हुए, तो उसने इस इलाके पे सड़क भी बनवा ली। चीन ने उन्नीस सौ बासठ के अक्टूबर में भारत पर हमला किया था, ठीक है। पहला हमला एक हफ्ते तक चला। चीनी सेना ने अरुणाचल प्रदेश के महत्वपूर्ण हिस्सों पर कब्जा कर लिया था। फिर जो नवंबर के महीने की बात करें तो लद्दाख से लगे पश्चिम मोर्चे पर भारतीय सेना ने चीन को बढ़ने से रोका, लेकिन चीन असम के रास्ते मतलब चीन की जो सेना थी वो असम के रास्ते भारत में एंटर मार चुकी थी, है ना। और उसके बाद क्या होता है भाई, आखिरकार चीन ने क्या किया, एक तरफा युद्ध का, युद्ध विराम की घोषणा कर दी और इस तरीके से युद्ध रुक गया, है ना। इस संकट से बचने के लिए भारत ने अमेरिका और ब्रिटेन से सैन्य मदद मांगी थी। सोवियत संघ इस संकट में तटस्थ बना रहा, मतलब वो किसी के पक्ष में नहीं था, ठीक है। इस युद्ध की वजह से भारत के तत्कालीन रक्षा मंत्री वी के वी के कृष्ण मेनन ने मंत्रिमंडल छोड़ दिया था, ठीक है। अब देखिए, चीन से हारने के बाद भारत की जो छवि थी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बहुत ज़्यादा इसको धक्का लगा। उन्नीस सौ बासठ के बाद भारत चीन संबंध को उन्नीस सौ छिहत्तर में राजनीतिक संबंध बहाल होने शुरू हुए, मतलब उन्नीस सौ बासठ के बाद उन्नीस सौ छिहत्तर में जाके फिर थोड़े बहुत संबंध जो है वो चाइना के साथ बनने हमारे शुरू हुए, है ना। 1979 में श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी जो थी विदेश मंत्री थे उस समय, तथा राजीव गांधी जो प्रधानमंत्री थी, तो 1988 में उन्होंने दौरा किया था और अटल बिहारी वाजपेयी जी ने इस समय किया था, ये मैंने डेट आपको बता दिया है, चाइना का दौरा किया, ठीक है। लेकिन चीन के साथ व्यापारिक संबंध पर ज़्यादा बात, मतलब उतनी बात होती नहीं थी, ठीक है। अब जैसा कि आप सभी को पता है कि भारत चाइना युद्ध के बाद जो हमारा, हमारे देश का जो भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी था वो दो भागों में टूट गया, है ना। भाकपा और माकपा आप सभी को पता है। भाकपा जो रहा यानी कि भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी जिसको हम बोलते हैं, और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी जो है जिसको आ, हम लोग सी पी एम भी बोल देते हैं, तो वो जो है वो चाइना के सपोर्ट में था, है ना, तो वो अलग पार्टी बन गया, सी पी I am, है ना, ये अलग पार्टी बन गया। और दूसरा जो सोवियत संघ के खेमे में था वो कांग्रेस पार्टी में ही जुड़ा रहा, कांग्रेस पार्टी के साथ ही बना रहा भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी जिसको हम आ, मतलब भाकपा कह देते हैं, ठीक है। और जो आपका दूसरा जो भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी वाले जो थी वो अलग हो गए, उन्होंने अलग पार्टी बना ली, ठीक है। और ये पार्टी कब टूटी थी, उन्नीस सौ चौंसठ में टूट गई थी, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप लोग जरूर याद रखें। देखिए अगला टॉपिक है पाकिस्तान के साथ युद्ध और शांति। देखिए आप सभी को पता है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में कई बार युद्ध हो चुके हैं, जैसे कि कश्मीर के मुद्दे को लेके उन्नीस सौ सैंतालीस में ही भारत और पाकिस्तान के बीच में युद्ध हुआ। नदी जल बंटवारे को लेके भी कई बार इन दो देशों के बीच में तनातनी बनी रहती है, है ना। और आपको पता है सिंधु नदी जल विवाद चल है, लेकिन इसको आ, कहीं ना कहीं सिंधु नदी जल विवाद को हल भी किया गया 1960 में। नेहरू और जो जनरल अयूब खान थे उनके बीच में हस्ताक्षर हुआ था, मतलब सिंधु जल संधि हुई थी, उसके माध्यम से इसको हल किया गया है। उन्नीस सौ पैंसठ में पाकिस्तान ने भारत पर हमला किया और आप सभी को पता है उन्नीस सौ पैंसठ में भारत और पाकिस्तान का युद्ध हुआ। उस समय हमारे देश के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री थे। लाल बहादुर शास्त्री जी ने जय जवान जय किसान का नारा भी दिया और हम इस युद्ध में जीत भी गए, है ना। और प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री और पाकिस्तान के जनरल अयूब खान के बीच में उन्नीस सौ छियासठ में ताशकंद समझौता होता है, ताशकंद में समझौता होता है और आप सभी को पता है कि वहीं वहीं पे इनकी मृत्यु भी हो जाती है, है ना। संयुक्त राष्ट्र संघ ने इस मध्य इस समझौते में, ताशकंद समझौते में मध्यस्थता की भूमिका निभाई थी संयुक्त राष्ट्र संघ ने। अब आप सभी को पता है कि बांग्लादेश युद्ध, इसके बारे में तो हम पहले भी बात कर चुके हैं और बहुत आसान भी है, आप सभी को बहुत अच्छे से आता होगा। तो उन्नीस सौ सत्तर में पाकिस्तान के पहले आम चुनाव में पश्चिमी पाकिस्तान में जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पार्टी जीत गई थी। ये तो भाई चलो पश्चिमी पाकिस्तान की बात हो गई, जबकि पूर्वी पाकिस्तान में शेख मुजीबुर रहमान की पार्टी ने जीत हासिल की थी, है ना। लेकिन आप सभी को पता है कि यहाँ पे जो हमारा आ, आपको पता है कि इधर हमारा जो पश्चिमी पाकिस्तान, इधर हमारा पूर्वी पाकिस्तान, तो पूर्वी पाकिस्तान वाला जो एरिया था उसमें पश्चिमी पाकिस्तान का क्या था, दबदबा था बहुत ज़्यादा, है ना। तो इसलिए उन्होंने क्या किया, वहाँ की संस्कृति को, वहाँ की भाषा की भाषा को दबाना शुरू कर दिया, है ना। अवामी लीग चाहती थी कि भाई उनकी सरकार बन जाए, क्योंकि भाई जाहिर सी बात है कि उनको जीत मिल गई थी। अवामी लीग के जो हमारे प्रमुख थे शेख मुजीबुर रहमान, उनको जीत मिली थी, है ना। तो लेकिन जो पश्चिमी पाकिस्तान की जो सरकार है उसको मानने से मना कर देती है और पाकिस्तानी पाकिस्तानी सेना ने क्या किया, उन्नीस सौ इकहत्तर में शेख मुजीबुर रहमान को गिरफ्तार कर लिया, है ना। पूर्वी पाकिस्तान के लोग लोगों पर जुल्म के ढाना शुरू कर दिया, उनको मारना पीटना शुरू कर दिया और इस वजह से बहुत सारे शरणार्थी भारत में, बांग्लादेश से बहुत सारे शरणार्थी भाग के कहाँ आ गए, भारत में आ गए। उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत में अस्सी लाख शरणार्थी आए, ठीक है। ये शरणार्थी पूर्वी पाकिस्तान से भाग के भारत आए थे। अब देखो ये जो वहाँ पे आंदोलन वगैरह चल रहे थे उसको इंदिरा गांधी जी ने सपोर्ट किया और उनको सैन्य सहायता प्रदान करना शुरू कर दिया, ठीक है। पाकिस्तान के लड़ाकू विमानों ने राजस्थान और पंजाब पर हमला कर दिया इस चीज़ को देखते हुए। तो पाकिस्तान की सेना ने जम्मू कश्मीर पर अपना मोर्चा खोला, मतलब दोनों तरफ से राजस्थान और पंजाब पर भी हमला किया और साथ ही साथ जम्मू कश्मीर पर भी हमला किया गया। इसके जवाब में भारत ने अपनी वायुसेना, नौसेना और स्थल सेना के जरिए पूर्वी और पश्चिमी मोर्चे से कार्रवाई शुरू कर दी। दस दिनों तक भारतीय सेना ने ढाका को तीनों तरफ से घेर लिया। नब्बे हज़ार सैनिकों के साथ भाई आत्मसमर्पण करना पड़ा पाकिस्तान को और इसके साथ ही पाकिस्तान की आत्मसमर्पण के साथ ही आप सभी को पता है बांग्लादेश नामक नए देश का उदय होता है, है ना। तीन जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को इंदिरा गांधी और जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बीच में शिमला समझौता होता है, ठीक है। तो शिमला समझौता का डेट याद रखना किसके बीच में हुआ, इंदिरा गांधी और जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बीच में, ठीक है। कब हुआ, उन्नीस सौ बहत्तर में, तीन जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर।
बस इसमें यही था। कारगिल युद्ध के बारे में थोड़ा सा बता रखा है, ठीक है। सो प्यारे बच्चों, अगर हम कारगिल युद्ध की बात करें, देखिए उन्नीस सौ निन्यानवे में क्या होता है, भारत और पाकिस्तान के बीच संबंध सुधारने के लिए दिल्ली लाहौर बस सेवा शुरू की जाती है, परंतु पाकिस्तान ने इसी समय भारत के खिलाफ युद्ध का ऐलान कर दिया, ठीक है। और हमारे जो कारगिल में जो कुछ सामरिक महत्व के जो इस जगह थे, यहाँ पे नाम बता रखा है, द्रास, मास्को, है ना, बताली, बटालिक, इन जगह पे उसने कब्जा कर लिया। भारतीय सेना ने बहादुरी से पाकिस्तानी सेना का सामना किया और ये जो उन्नीस सौ निन्यानवे के मई जून में ये लड़ाई चलती रही, है ना। छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे तक भारत ने अपने सारे इलाके दोबारा से जीत लिए थे। तो ये कारगिल युद्ध के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बता रखा है, बस इतना ही है, ठीक है। देखिए अगला है परमा, भारत की परमाणु नीति की बात कर लेते हैं, परमाणु कार्यक्रम की हम बात कर लेते हैं। तो देखिए भारत ने उन्नीस सौ चौहत्तर में अपना पहला परमाणु परीक्षण किया था, ठीक है। नेहरू ने तेज गति से आधुनिक भारत के निर्माण के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी पर बहुत ज़्यादा जोर दिया था। वो चाहते थे कि भाई विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में हम क्या करें, उन्नति प्रगति करें। नेहरू की औद्योगिकरण की नीति का एक महत्वपूर्ण घटक परमाणु कार्यक्रम भी था। इसकी शुरुआत 1940 के दशक के अंतिम सालों में होमी जहांगीर भाभा के नेतृत्व में, बहुत ही फेमस साइंटिस्ट थे भाई होमी जहांगीर भाभा जो थे वो बहुत ही फेमस साइंटिस्ट थे, उन्हीं के नेतृत्व में भारत के जो परमाणु कार्यक्रम है उसकी शुरुआत हुई थी, है ना। वैसे तो नेहरू जी जो थे वो परमाणु हथियार के खिलाफ थे। उन्होंने महाशक्तियों पर व्यापक परमाणु निशस्त्रीकरण पर जोर दिया था कि वो चाहते थे कि भाई दुनिया के दूसरे देश परमाणु हथियार को ना बनाए। नेहरू जी परमाणु हथियार के वैसे खिलाफ थे, ठीक है। अब देखिए चीन की बात करें तो चीन ने उन्नीस सौ चौंसठ में अपना परमाणु परीक्षण, अक्टूबर के महीने में उन्नीस सौ चौंसठ में उन्होंने अपना परमाणु परीक्षण कर लिया था, ठीक है। और आप सभी को पता है कि जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका की बात करेंगे, सोवियत संघ, ब्रिटेन, फ्रांस, चाइना की बात करेंगे तो ये सारे देश ऐसे हैं जो कि दूसरे देशों पर क्या कर रहे हैं, परमाणु अप्रसार संधि को थोपने की कोशिश कर रहे हैं, है ना। क्योंकि ये पहले परमाणु अप्रसार संधि क्या कहता है कि परमाणु हथियार वही देश रख सकते हैं जो कि उन्नीस सौ सड़सठ से पहले परमाणु हथियार को हासिल कर लिए हो, है ना। तो ये कहीं ना कहीं भेदभाव नीति थी और भारत जो है वो इस संधि को कहीं ना कहीं भेदभावपूर्ण मानता है। और भारत ने ये भी कहा कि भाई शांतिपूर्ण परीक्ष मतलब शांतिपूर्ण तरीके से अगर हम परमाणु ऊर्जा का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उससे हमें कोई नहीं रोक सकता। देखिए यहाँ पे भारत के परमाणु कार्यक्रम के बारे में बता रखा है, ठीक है। तो देखो उन्नीस सौ पंचानवे में क्या होता है, जब परमाणु अप्रसार संधि को बढ़ावा दिया जाने लगा, देशों के ऊपर जबरदस्ती परमाणु अप्रसार संधि को थोपा जाने लगा, तो भारत ने इसका विरोध किया। भारत ने व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि पर हस्ताक्षर करने से मना कर दिया, ठीक है। देखो ये I think ये जो संधि है वो परमाणु हथियारों को की संख्या को सीमित करने के लिए ये संधि की गई थी। तो भारत ने क्या किया, मई उन्नीस सौ अट्ठानवे में अपना परमाणु परीक्षण किया, सफल परमाणु परीक्षण किया और भारत भी परमाणु संपन्न देश बन गया। और भारत हमेशा मतलब तो इससे क्या हुआ कि भारत कहीं ना कहीं एक परमाणु शक्ति संपन्न देश बन गया और भारत भी आणविक ऊर्जा का इस्तेमाल करने की क्षमता अब रखता है है ना। देखिए इसमें कुछ और पॉइंट्स आप बता सकते हैं कि भारत की परमाणु नीति परमाणु नीति में एक और महत्वपूर्ण पॉइंट ये आता है कि भारत कभी भी पहले दूसरे देश के ऊपर परमाणु हथियार का इस्तेमाल नहीं करेगा। अगर दूसरा देश अगर पहले भारत के ऊपर इस्तेमाल करता है तभी जाके भारत दूसरे देश के ऊपर परमाणु बम का इस्तेमाल करेगा, परमाणु हथियार का इस्तेमाल करेगा, ठीक है। तो ये सारे आप पॉइंट्स इसमें बताएंगे। तो इस तरीके से आपका ये चैप्टर जो है वो कंप्लीट होता है। थोड़ा सा हम तेज़ी में चले हैं क्योंकि ये रिवीजन वीडियो है और थोड़ा सा तेज़ी में ख़त्म करना ही था तो मैंने करवा दिया है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप सभी को चैप्टर समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट है आप कमेंट में मेरे को बता सकते हैं। बाकी देखिए कोशिश यही रहेगी एग्जाम से पहले पहले सभी चैप्टर की रिवीजन वीडियो आप सभी के लिए मैं अपलोड कर दूँ, ठीक है। बस आप लोग अपना प्यार सपोर्ट इसी तरीके से बनाते रहे, मतलब बना के रखे रहे और वीडियो को देखिए, शेयर लाइक जरूर करें। मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आप सभी अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद।